परिचय। विवेक, क्या तुमने अपने दोस्तों के साथ फ़िल्म का मज़ा लिया? नहीं पिताजी, मेरी सीट थोड़ी तकलीफ़ दे थी, जिसके परिणाम स्वरूप मैं मूवी में ध्यान नहीं लगा सका। फिर तुमने सिनेमा हॉल में तीन घंटे कैसे बिताए? पिताजी, मैंने खुद को एक रोचक प्रयोग में व्यस्त रखा। मैंने हॉल में कुल सीटों की संख्या की गिनती की और उसकी तुलना हमारे घर में कुल कुर्सियों की संख्या से की। बहुत अच्छे विवेक। तो बताओ, तुम्हें क्या निष्कर्ष प्राप्त हुए? पिताजी, हॉल में कुल 200 सीटें थीं और हमारे घर में कुल चार कुर्सियाँ हैं। अतः हॉल में हमारे घर की कुर्सियों की अपेक्षा एक सौ छियानवे सीटें अधिक हैं। बिल्कुल ठीक। विवेक, हालाँकि तुलना को बेहतर तरीके से व्यक्त करने का एक और तरीका है। हम ये कह सकते हैं कि हॉल में हमारे घर की सीटों की तुलना में 50 गुना अधिक सीटें हैं। बच्चों, क्या तुम जानते हो कि विवेक के पिता ने ये निष्कर्ष कैसे निकाला? ये निष्कर्ष निकालने के लिए विवेक के पिता ने अनुपात का सिद्धांत लगाया। इस पाठ में हम अनुपात और समानुपात के बारे में जानेंगे। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएँगे। अनुपात को परिभाषित करना। दो राशियाँ या परिमाणों के मध्य संबंध को अनुपात के रूप में व्यक्त करना। समान अनुपात को पहचानना। अनुपात के अनुसार राशियों या मानों को विभक्त करना। समानुपात में अनुपात को पहचानना। एक या कई मानों को ज्ञात करने के लिए एकल विधि का प्रयोग करना। अनुपात। हम प्रायः राशियों तथा मानों की तुलना उनके अंतरों की गणना करके करते हैं। उदाहरण के लिए, मान लीजिए कि दो दोस्तों वरुण और अरुण का वज़न क्रमशः 38 किलो और 35 किलो है। हम कहते हैं कि वरुण अरुण से 38 घटा 35 यानी 3 किलो वजनी है। इसी प्रकार ऋतु एक गुलाबी रंग की और दूसरी नीले रंग वाली क्रमशः 350 रुपए और 250 रुपए की कीमत की दो शर्ट खरीदती है। हम कहते हैं कि गुलाबी शर्ट की कीमत नीले रंग की शर्ट से सौ रुपए अधिक है। यदि मानों की मात्रा बहुत अधिक है, तब अंतर द्वारा तुलना समझ में नहीं आती है।
उदाहरण के लिए, मान लीजिए कि हम एक छह इंच लंबी पेंसिल की तुलना एक 48 इंच के वाइपर के साथ करते हैं। वाइपर पेंसिल से 42 इंच लंबा है। हालाँकि वाइपर और पेंसिल की लंबाई में भिन्नता का अंतर स्पष्ट रूप से समझ में नहीं आता है। हम भिन्नता को और किस तरीके से स्पष्ट कर सकते हैं? आइए हम खुद से ये प्रश्न करते हैं। एक वाइपर की लंबाई को ढकने के लिए कितनी पेंसिलें पर्याप्त होंगी? उत्तर है 48 भाग 6 यानी 8। दूसरे शब्दों में वाइपर पेंसिल की अपेक्षा आठ गुना लंबा है। एक राशि को दूसरी राशि के कई गुना के रूप में व्यक्त करना अनुपात कहलाता है। 48 भाग 6 आठ भाग एक के बराबर है। आठ भाग एक को आठ बटे एक के रूप में भी लिखा जा सकता है। अनुपात को निरूपित करने के लिए कॉलन के चिन्ह का उपयोग किया जाता है। आइए अनुपात के एक और उदाहरण को देखते हैं। तुषार ने एक जीन्स का जोड़ा पंद्रह सौ रुपए तथा एक बेल्ट दो सौ पचास रुपए में खरीदा। जीन्स की कीमत बेल्ट की कीमत की तुलना में कितनी गुना है? अनुपात की गणना करने के लिए सर्वप्रथम 1500 को 250 से विभाजित करते हैं। ये ठीक छह भाग एक की तरह है। इसे अनुपात यानी छह बटे एक के रूप में व्यक्त कीजिए। इसलिए हम कह सकते विभिन्न इकाइयों में मापी गई राशियों या मानों की तुलना। विनीता के पास एक कप में 100 मिलीलीटर तथा एक जग में दो लीटर दूध है। दो की तुलना में 100 अधिक है। क्या हम ये कह सकते हैं कि कप में दूध की मात्रा जग में दूध की मात्रा से अधिक है? जी नहीं। कारण यह है कि दो राशियों को दो अलग-अलग इकाइयों में मापा गया है तथा इस प्रकार उन दोनों की तुलना नहीं की जा सकती है। उन्हें तुलना करने योग्य बनाने के लिए हमें क्या करना चाहिए? हमें उनकी राशियों को एक समान इकाइयों में व्यक्त करना होगा। दो लीटर को 2000 मिलीलीटर के रूप में परिवर्तित कीजिए। अब इस प्रकार राशियाँ तुलना करने योग्य हैं। आइए अनुपात पता करते हैं।
दो हज़ार बटा सौ, बीस बटा एक या बीस अनुपात एक के बराबर है। इसलिए जग में दूध, कप में दूध की अपेक्षा बीस गुना अधिक है। हरि ने एक बबल गम को पचास पैसे में खरीदा। उसके दोस्त शिव ने एक बिस्कुट का पैकेट बीस रुपए में खरीदा। किसने सबसे अधिक पैसे खर्च तथा कितने गुना किए? तुलना करने से पूर्व हम बीस रुपए को दो हज़ार पैसे में परिवर्तित करते हैं। अब हम अनुपात निकालते हैं। दो हज़ार बटा पचास, चालीस बटा एक के बराबर है, जो कि चालीस अनुपात एक के समान है। अतः हम कह सकते हैं कि शिव ने हरि की तुलना में चालीस गुना अधिक पैसे खर्च किए। समतुल्य अनुपात। रितेश अनुपात की गणना करना सीख रहा है तथा इसका आनंद ले रहा है। लेकिन एक बात है जो उसे समझ नहीं आ रही है। आइए देखते हैं कि वो क्या है। सर्वप्रथम उसने अपनी कक्षा के लड़कों तथा लड़कियों के अनुपात की गणना तीन बटे एक के रूप में की। उसने तत्पश्चात अपने बैग में कॉपियों तथा पुस्तकों के अनुपात की गणना की और तीन बटे एक अनुपात निकाला। रितेश आश्चर्यचकित है। क्या दो अनुपात समान हो सकते हैं? हाँ, वे समान हो सकते हैं। सबसे पहले वाला अनुपात हमें यह बताता है कि रितेश की कक्षा में लड़कों की संख्या लड़कियों की संख्या की तिगुनी है। दूसरा वाला अनुपात हमें यह बताता है कि रितेश के बैग में कॉपियों की संख्या पुस्तकों की संख्या की तीन गुनी है। अपने निम्न पदों में व्यक्त दो बराबर अनुपात समान अनुपात कहलाते हैं। आइए सत्यापित करते हैं कि निम्नलिखित अनुपात समान है अथवा नहीं। राम एक माह में पंद्रह हज़ार रुपए अर्जित करता है एवं दस हज़ार रुपए व्यय करता है। आय और व्यय को एक अनुपात के रूप में व्यक्त कीजिए। यदि निम्न पद में व्यक्त किया जाए, तब पंद्रह हज़ार बटा दस हज़ार, पंद्रह बटा दस होता है, जो तीन बटा दो या तीन अनुपात दो के बराबर है। इसका अर्थ है कि अर्जित किए गए प्रत्येक तीन रुपए में से राम दो रुपए खर्च करता है। रहीम एक माह में इक्कीस हज़ार रुपए अर्जित करता है तथा चौदह हज़ार रुपए व्यय करता है। आय और व्यय को एक अनुपात के रूप में व्यक्त कीजिए।
यदि निम्न पद में व्यक्त किया जाए, तब इक्कीस हज़ार बटा चौदह हज़ार, इक्कीस बटा चौदह होता है, जो कि तीन बटा दो या तीन अनुपात दो के बराबर है। इसका अर्थ है कि अर्जित किए गए प्रत्येक तीन रुपए में से रहीम भी दो रुपए खर्च करता है। राम और रहीम की आय और व्यय का अनुपात समान है। अनुपात अनुसार राशियों या मानों का विभाजन। आइए अब हम राशियों और मानों का विभक्त करने के लिए अनुपातों का उपयोग करते हैं। दो सहेलियाँ सिया, जिसकी ऊंचाई 36 इंच है, एवं पिया, जिसकी ऊंचाई 48 इंच है। एक आम के पेड़ से सात पके आमों को तोड़ती हैं। वे अपनी ऊंचाई के अनुपात में आमों को साझा करने का निर्णय लेती हैं। हर सहेली को कितने आम खाने को मिलेंगे? आइए सर्वप्रथम हम उनकी ऊंचाई का अनुपात निकालें। उनकी ऊंचाई का अनुपात है तीन बटे चार। सिया और पिया आमों का साझा तीन बटे चार के अनुपात में करेंगी। इसका अर्थ है कि सभी तोड़े गए सात आमों में से तीन सिया को और चार पिया को खाने को मिलेंगे। सिया को सात में से तीन आम मिलते हैं। पिया को सात में से चार आम मिलते हैं। दो भाई देवजोत और प्रेमजोत सौ रुपए का एक लॉटरी का टिकट खरीदते हैं। देवजोत साठ रुपए चुकाता है, प्रेमजोत चालीस रुपए चुकाता है। वे लॉटरी की राशि को इसी अनुपात में बांटने का निर्णय लेते हैं। वे एक लाख रुपए की लॉटरी जीतते हैं। दोनों भाइयों को कितना कितना पैसा मिलना चाहिए। आइए सर्वप्रथम हम उनके द्वारा किए गए भुगतानों का अनुपात ज्ञात करते हैं। लॉटरी के भुगतान का अनुपात तीन बटे दो है। देवजोत और प्रेमजोत लॉटरी के पैसे को तीन बटे दो के अनुपात में बांटेंगे। इसका अर्थ है कि जीते गए प्रत्येक पाँच रुपए में से तीन देवजोत के पास एवं दो प्रेमजोत के पास जाएँगे। एक लाख की लॉटरी में देवजोत का हिस्सा साठ हज़ार रुपए है और प्रेमजोत का हिस्सा चालीस हज़ार रुपए है। आत्ममूल्यांकन। समान अनुपातों का मिलान कीजिए।
समानुपात। पीयूष और अमित बहुत अच्छे चित्रकार हैं। हाल ही में पीयूष ने एक स्टेशनरी की दुकान से 240 रुपए के मूल्य पर 20 पेंट ब्रश खरीदे। अमित ने उसी दुकान से 180 रुपए के मूल्य पर 15 ठीक वैसे ही ब्रश खरीदे। अमित का दावा है कि दुकानदार ने पीयूष से अधिक पैसे लिए। आइए देखते हैं। सर्वप्रथम दोनों राशियों का अनुपात निकालते हैं। राशियों का अनुपात चार बटे तीन है। तत्पश्चात कीमतों का अनुपात निकालते हैं। कीमतों का अनुपात चार बटे तीन है। इसका अर्थ यह है कि राशियों का अनुपात कीमतों के अनुपात के बराबर है। इसलिए अमित का दावा गलत है। ब्रश के लिए दुकानदार ने अमित और पीयूष से एक समान कीमतें वसूली। जब दो अनुपात बराबर हों, तब उन्हें समानुपात में कहा जाता है। समानुपात में अनुपात को इस प्रकार दर्शाया जाता है। इस प्रतीक से समानुपात को निरूपित किया गया है। समानुपात में अनुपात को इस प्रकार पढ़ा जाता है। 20 अनुपात 15 बराबर 240 अनुपात 180। समानुपात में उपयोग की गई प्रत्येक संख्या एक पद कहलाती है। 20, 15, 240 और 180 पद हैं। प्रथम और अंतिम पद चरम पद या सिरे के पद कहलाते हैं। द्वितीय और तृतीय पद मध्य पद कहलाते हैं। समानुपात में अनुपातों का सत्यापन। आइए दो अनुपातों पर विचार करते हैं। 40 अनुपात 25 तथा छप्पन अनुपात 35। 40 बटा पच्चीस आठ बटा पाँच के बराबर है, यानी आठ अनुपात पाँच, छप्पन बटा पैंतीस, आठ बटा पाँच के बराबर है, यानी आठ अनुपात पाँच। अतः चालीस बटे पच्चीस बराबर है छप्पन बटे पैंतीस के।
दूसरे शब्दों में 40 अनुपात 25 बराबर है छप्पन अनुपात 35 के। अब इन दो अनुपातों पर विचार करते हैं। तिरसठ लीटर अनुपात 35 लीटर एवं 28 किलो अनुपात 21 किलो। तिरसठ बटा पैंतीस, नौ बटा पाँच के बराबर है, यानी नौ अनुपात पाँच। अट्ठाईस बटा इक्कीस, चार बटा तीन के बराबर है, यानी चार अनुपात तीन, अतः तिरसठ अनुपात पैंतीस बराबर नहीं है, अट्ठाईस अनुपात इक्कीस के। हम कहते हैं कि अनुपात समानुपात में नहीं है। दो और अनुपातों पर विचार करते हैं। 36 मिनट अनुपात 180 सेकंड एवं 50 रुपए अनुपात 150 पैसे। 36 मिनट बटा 180 सेकंड। 36 गुणा 60 सेकंड भाग 180 सेकंड के बराबर है, जो कि 12 अनुपात एक के बराबर है। पचास रुपए बटा एक सौ पचास पैसे, पाँच हज़ार पैसे भाग एक सौ पचास पैसे के बराबर है, जो कि सौ अनुपात तीन के तुल्य है। अतः छत्तीस मिनट अनुपात एक सौ अस्सी सेकंड बराबर नहीं है, पचास रुपए अनुपात एक सौ पचास के। ये अनुपात समानुपात में नहीं है। एकल विधि। प्रेरणा अपनी दादी के घर की ओर जाने वाले रास्ते पर है। वह गाँव में रहती है, जो उसके घर से 600 किलोमीटर की दूरी पर है। उसकी बस गाँव पहुँचने में 12 घंटे का समय लेती है। बस की गति क्या है? गति किसी वस्तु द्वारा एक घंटे में तय की गई दूरी होती है। 12 घंटे में तय की गई दूरी 600 किलोमीटर है। एक घंटे में तय की गई दूरी 600 भाग 12 यानी 50 होगी। इसलिए बस की गति 50 किलोमीटर प्रति घंटा है। प्रेरणा की दादी का घर 1000 किलोमीटर की दूरी पर है। कितने घंटों में प्रेरणा अपनी दादी के घर पहुँच जाएगी? 600 किलोमीटर की दूरी तय करने में लगा समय 12 घंटे है। एक किलोमीटर की दूरी तय करने में लगा समय बराबर होगा 12 भाग 600 घंटे के।
तो एक हज़ार किलोमीटर की दूरी तय करने में लगा समय बराबर है बारह बटे छह सौ घंटे गुणा एक हज़ार, जो बराबर है बीस घंटे के। प्रेरणा बीस घंटों में अपनी दादी के घर पहुँच जाएगी। पहले एक और फिर कई मानों के गणना करने की विधि एकल विधि कहलाती है। एकल विधि का उदाहरण। वाजपेयियों का वार्षिक अखबार बिल अठारह सौ रुपये है। चार महीने में वे कितने बिल का भुगतान करेंगे? बारह महीने के लिए अखबार का बिल अठारह सौ रुपये है। एक महीने के लिए अखबार का बिल अठारह सौ भाग बारह बराबर एक सौ पचास रुपये होगा। चार महीने के लिए अखबार का बिल एक सौ पचास गुणा चार बराबर छह सौ रुपये होगा। आत्ममूल्यांकन। प्रश्नों को ध्यानपूर्वक पढ़कर सही उत्तर का चयन कीजिए। सारांश। आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। एक राशि को दूसरी राशि के कई गुना के रूप में व्यक्त करना अनुपात कहलाता है। इस प्रतीक का उपयोग अनुपात को निरूपित करने के लिए किया जाता है। राशियों या मानों को अनुपात में व्यक्त करने से पूर्व उन्हें समान इकाइयों में परिवर्तित किया जाता है। अपने निम्न पदों में व्यक्त किए गए अनुपात यदि बराबर हैं, तब उन्हें समान अनुपात कहा जाता है। यदि दो अनुपात समान हों तो उन्हें समानुपात कहा जाता है। इस प्रतीक का उपयोग ये दर्शाने के लिए किया जाता है कि दो अनुपात समानुपात में हैं। सर्वप्रथम एक एवं तत्पश्चात कई मानों की गणना करने की विधि एकल विधि कहलाती।